हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बहुत सुंदर सा bag बनाएँगे। इसके लिए जो मैंने कपड़ा लिया है उसकी लंबाई तेरह इंच है और ऊंचाई ग्यारह इंच है। कपड़े को मैंने पेपर पेस्टिंग और अस्तर के साथ क्विल्ट कर लिया है। अब इसे बीच से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तेरह इंच वाली साइड से फोल्ड करेंगे। अब जहाँ खुले हुए साइड है वहाँ से हमें कोने पर दो इंच का निशान लगाना है और इसे गोलाई देना है। नीचे की तरफ हमें एक इंच पर हमें गोलाई दे देनी है। नीचे कम गोलाई देंगे, ऊपर थोड़ी ज़्यादा गोलाई देंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए कटिंग हो गई है। उसके बाद हम कॉर्नर पर छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे, एक ऊपर और एक नीचे। अब इसमें हमें, हमने ऊपर और नीचे कट लगा लिया है। अब इसे एक बार इस तरह से और फोल्ड करेंगे और बीच में भी हम कट लगा लेंगे, या छोटे-छोटे कट लगा लेंगे, निशान लगा लेंगे। तो चार निशान हमने लगा लिए हैं, ऊपर और नीचे और दोनों साइड में। ऐसे दो पीस हमें बना लेने हैं। तो अब कोई भी एक पीस लेकर इसका चारों साइड से हमें मेज़रमेंट लेना है। तो मैंने पहले इसे फोल्ड कर लिया है और इस तरह से इंच टेप को रखते हुए घुमाकर हम देख लेंगे कि कितना आ रहा है। ये लगभग इक्कीस इंच है, तो इसे हम डबल कर लेंगे क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड करके रखा है। तो ये 44 इंच इसकी लंबाई है। 44 इंच लंबी हमें एक स्ट्रिप बनानी है जिसकी चौड़ाई मैंने चार इंच ली है। अब इसे हम आधी दूरी से जहां हमने बीच वाला निशान लगाया था वहां से नाप लेना है और इसे डबल कर लेंगे, क्योंकि आधी दूरी तक हमें सिंपल स्ट्रिप लगानी है। उसके बाद वाली स्ट्रिप में हम जिप लगाएंगे। तो इसको भी मैंने बीच से सेंटर से छोटा सा कट कर लिया है और कट से कट को मिलाते हुए हमें यहाँ तक रखना है और इसकी हम सिलाई लगा लेंगे। बीच वाले निशान तक इसे रखेंगे और इसकी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें यहाँ पर छोटे-छोटे से कट लगा लेने हैं। अब जो बची हुई स्ट्रिप है उसे हम बीच से फोल्ड करेंगे और उसे कट कर लेंगे। अब इतनी लंबाई का हमें ज़िप लेना है और इसमें हम ज़िप को लगाएंगे। तो पहले इसे हम सेंटर से कट कर लेंगे।
तो अब हमें इसमें ज़िप लगानी है। ज़िप को लेकर इसके ऊपर हम इस तरह से रखेंगे और किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब जो कपड़े का दूसरा पार्ट था उसे ज़िप के दूसरे साइड रखेंगे और इसके ऊपर भी हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई करने के बाद सिलाई वाले कपड़े को दबाते हुए हमें किनारे किनारे टॉप स्टिच लगा लेनी है, जिससे ये ज़िप कपड़े में नहीं फंसेगी। तो दोनों साइड हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। अब कपड़े का एक छोटा सा पीस लेकर इस तरह से हमें चारों साइड से फोल्ड करके ज़िप के दोनों साइड इसे इस तरह से रखकर सिलना है। इसे जब ज़िप को खोलेंगे और बंद करेंगे तो हमें आसानी होगी। इसमें रनर मैंने डाल लिया है। अब इसका भी हम सेंटर निकाल लेंगे। तो देखिए हमने सेंटर निकाल लिया है। अब इसे ऊपर से जहाँ हमने सेंटर वाला निशान लगाया था उसे मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। जो साइड वाली स्ट्रिप थी उसमें हमें इसे स्टिच कर लेना है। पहले नाप कर देख लीजिएगा, अगर ज़्यादा लंबा होगा तो एक्स्ट्रा स्ट्रिप को हम कट कर लेंगे। अब इस तरह से बीच वाले सेंटर को हमें ध्यान में रखते हुए इसको इस तरह से मिलाकर सिलाई लगा लेना है। तो देखिए सिलाई लग गई है। अब जो दूसरा पीस है उसे भी हम लेंगे और इसमें भी चारों साइड वाले कट को हमें मिलाते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो ये bag बन गया है। अब इसमें हम स्ट्रैप कुछ अलग ढंग से लगाएंगे। तो आधा कपड़ा मैंने दो इंच कपड़ा मैंने प्लेन प्लेन लिया है और दो प्रिंटेड है। दो इंच का कपड़ा प्रिंटेड है, एक साथ स्टिच मैंने कर लिया है। अब दोनों साइड से इसे फोल्ड करके किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो हमारी स्ट्रिप बनकर तैयार हो गई है। चार इंच पर मैंने निशान लगा लिया है, चार इंच की दूरी पर। अब इसको यहाँ से हमें रखना है। नीचे से थोड़ा सा फोल्ड करके मैंने सिल लिया था। अब इसको यहाँ रखेंगे, जहाँ से हमने ज़िप लगाई है वहाँ इसे रखेंगे और इसे इस तरह से स्टिच करेंगे। जहाँ तक चार इंच का मैंने निशान लगाया था वहीं तक इसको चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से लेकर इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद हमारा bag बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना सुंदर सा ये bag बना है, बिल्कुल नए डिज़ाइन का। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।